तो हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं इस वीडियो के साथ। और ये इस टॉपिक का नाम है, चैप्टर का नाम है Quadratic Equation. बहुत ही इंपॉर्टेंट है JEE के लिए, इवन हमारी लाइफ के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाती है, क्योंकि Quadratic Equation का जो यूज है वो स्पेसशिप में कि उसका पाथ कैसा होगा, फ्लाइंग ऑब्जेक्ट जो होते हैं लाइक एरोप्लेन हो गया, हेलीकॉप्टर हो गया, उनके पाथ डिसाइड करने में भी होता है, इवन क्रिकेट में भी होता है। आपने देखा होगा विराट कोहली किस तरह से छक्का लगाता है ना, तो वो बॉल जिस तरह से ट्रेवल करती है वो ट्रेवलिंग पाथ भी Quadratic Equation यानी क्वाड्रेटिक कर्व को फॉलो करता है। सारी बातें हम डिटेल में जानेंगे इस पूरे चैप्टर में। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। इसमें क्लास में हम इस वीडियो में बहुत ही हम बेसिक बात करेंगे, एकदम बेसिक। तो सबसे पहले हम बात करते हैं क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन की, कि क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन क्या होता है। तो एक क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन क्या होता है, एक ऐसा पॉलिनोमियल जिसकी डिग्री कितनी होती है, टू। तो एक टू डिग्री वाला पॉलिनोमियल, जैसे कि आप लोगों ने पढ़ा होगा नाइन्थ क्लास में, टेंथ क्लास में, डिफरेंट काइंड ऑफ पॉलिनोमियल्स होते हैं, जैसे लीनियर, जहाँ पर वेरिएबल की पावर कितनी होती है, वन होती है। ऐसी क्वाड्रेटिक किसको बोलते हैं, जहाँ वेरिएबल की पावर टू होती है। Then cubic आता है जहाँ पर वेरिएबल की पावर थ्री बन जाती है, है ना। इसी तरह से आगे नाम बढ़ते जाते हैं पावर्स के साथ। सिमिलरली तो हमें यहाँ क्या करना है, जो Quadratic Equation है ओनली जब पावर टू होगी उसकी बात करनी है और किसी की बात नहीं करनी है। तो आप बोलोगे सर ये तो और छोटा हो गया चैप्टर, पहले तो हमें बहुत सारी पावर्स की बात करनी पड़ती थी। यस, केवल एक ही बारे में बात करनी है, जो मैक्सिमम पावर कितनी है वेरिएबल की, टू है, लेकिन यहाँ बहुत डिटेल में है और इस टू पावर का ही बहुत सारा खेल होता है। उस सबको हम सीखेंगे, जानेंगे, जिंदगी में हमें बहुत अच्छी चीजें सिखाएगा और बहुत काम की चीजें। इसको देखिए, तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का मैंने एक एग्जांपल लिया है, जैसे x square plus three x plus two. तो यहाँ जो एक्स स्क्वायर है, एक्स क्या है यहाँ पर वेरिएबल है और वेरिएबल की पावर यहाँ टू है। आप बोलोगे सर वेरिएबल तो यहाँ पर भी है एक्स और इसकी पावर कितनी है, यहाँ पर हमें दिख रही है पावर वन है। हाँ वन है, लेकिन हमें देखना पूरे एक्सप्रेशन में, कंप्लीट एक्सप्रेशन में मैक्सिमम पावर कितनी है। तो आप बोलोगे मैक्सिमम पावर तो सर टू है। यस, मैक्सिमम पावर टू है, इसलिए हम इसको क्या बोलेंगे, पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री टू। इस डिग्री का मतलब ही क्या होता था, हाईएस्ट पावर, है ना। इस डिग्री का मतलब क्या होता है, हाईएस्ट पावर। तो जिसकी हाईएस्ट पावर टू है उसको हम क्या बोलते हैं, क्वाड्रेटिक। और यहाँ एक्सप्रेशन वर्ड यूज किया गया। एक्सप्रेशन मतलब हमने इसको एफ एक्स के टर्म्स में या एफ एक्स के इक्वल में एक्सप्रेस किया है, इसलिए इसको बोला जा रहा है एक्सप्रेशन। ओके, अभी हम Quadratic Equation पर भी आएँगे। इक्वेशन और एक्सप्रेशन में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, उसको भी हम समझेंगे। एक्सप्रेशन मतलब एफ एक्स या जी एक्स किसी को भी इक्वल में एक्स के डिफरेंट टर्म्स को लिखना, डिफरेंट पावर्स के टर्म में एक्सप्रेस करना, उसको हम बोला जाता है एक्सप्रेशन। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट चीज है रूट्स और जीरोज। ये भी नाइन्थ और टेंथ में पढ़ा होगा, पर फिर भी हम इसको थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। तो यहाँ रिवीजन के लिए हम बोलेंगे रूट्स और जीरोज क्या होते हैं, तो मैंने यहाँ लिखा है वैल्यूज ऑफ वेरिएबल। तो जनरली वो वेरिएबल क्या होता है, एक्स होता है हमारे केस में, है ना, पर A B C T Y anything कुछ भी हो सकता है, any alphabet doesn't matter. For which value of quadratic expression becomes zero. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि एक्स की या फिर जो भी वेरिएबल है, जिस वेरिएबल का एक्सप्रेशन है, उस एक्सप्रेशन में उस वेरिएबल की कुछ वैल्यू डाली जाए और वो क्या हो जाए, जीरो। जीरो जिस वैल्यू पर होगा उसी को जीरोज या फिर रूट्स बोला जाता है। अब बोलोगे सर ऐसा कैसे होता है, तो देखो यहाँ पर हमारे पास एफ एक्स दिया गया है, तो यहाँ एक्स की जगह मैं पुट कर देता हूँ x is equal to minus one. Put करके देखते हैं तो हमारा एक्सप्रेशन क्या बन जाएगा, एफ ऑफ माइनस वन। तो हम इसको कैलकुलेट करते हैं, माइनस वन का square plus three into minus one and plus two is equal to कितना आ गया, माइनस वन का स्क्वायर प्लस होता है, minus one into three minus three बनेगा प्लस टू। आप बोलोगे सर ये तो पूरा जीरो आ गया सॉल्व करने पर। यस ये जीरो आ गया, that's why हम क्या बोलेंगे, minus one is a root या फिर जीरो। तो अभी जो हम बड़े हो गए नाइन्थ में और टेंथ में इसको जीरोज वर्ड यूज करते हैं, पर अब इलेवेंथ में ट्वेल्थ में आगे हमेशा क्या यूज करेंगे, रूट वर्ड यूज करेंगे। तो माइनस वन क्या है, इसका एक रूट है। तो जिस तरह माइनस वन इसका एक रूट है, सिमिलरली आप लोग इसको ट्राई करना खुद से, x is equal to minus two भी इसका एक रूट है। आप इस वैल्यू को इस इक्वेशन में या इस एक्सप्रेशन में डाल के देखना और आपको डेफिनेटली इसमें जीरो मिल जाएगा, है ना। ये आपके लिए होमवर्क है, इसको आप ट्राई करना। Okay, next standard equation, standard quadratic equation. तो स्टैंडर्ड Quadratic Equation क्या होती है, इसको हमें देखना है। तो ये a x square plus b x plus c is equal to zero, इसको स्टैंडर्ड Quadratic Equation बोलते हैं। तो सबसे पहले हमें समझना है, अभी तो एक्सप्रेशन के बारे में बात कर रहा था, हमने जो भी देखा था यहाँ एक्सप्रेशन वर्ड लिखा हुआ था, अब यहाँ इक्वेशन क्यों लिख किया, तो याद रखो इक्वेशन कब लिखा जाता है, जब इक्वल का साइन आ जाए और इक्वल का साइन के बाद दूसरी तरफ क्या लिखा होना चाहिए, कोई नंबर लिखा होना चाहिए। क्या लिखा होना चाहिए, कोई नंबर लिखा होना चाहिए। नंबर हो सकता है, कोई कांस्टेंट हो सकता है ना, कोई वेरिएबल भी हो सकता है, पर जनरली 99.9% आपको क्या मिलता है, यहाँ पर जीरो ही लिखा हुआ मिलता है। आप बोलोगे सर ऐसा मैंने क्यों बोला, क्योंकि इक्वल तो यहाँ पर भी आप ये डाउट करोगे, बट यहाँ पर ये जो एफ एक्स है ना ही कांस्टेंट है, ना ही वेरिएबल है, ना ही कोई जीरो है, नथिंग, कुछ नहीं है। इसलिए मैंने बोला इक्वल का साइन होना चाहिए तो इक्वेशन हो जाता है, है ना, इक्वल से इक्वेशन आता है, और इक्वल के दूसरी तरफ चाहे वो राइट भी हो सकता है लेफ्ट भी हो सकता है, डजेंट मैटर ना। वहाँ क्या होना चाहिए, कोई नंबर, कांस्टेंट, वेरिएबल या फिर जीरो, इस तरह की चीज होनी चाहिए, तभी हम उसको क्या बोलते हैं, Quadratic Equation बोलते हैं। अब यहाँ पर एक्स स्क्वायर का कोई कॉफिशिएंट है, कॉफिशिएंट मतलब क्या होता है, उसका साथी। तो कॉफिशिएंट मतलब क्या हो गया, साथी।
तो हम बोलेंगे एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट क्या है, तो एक्स स्क्वायर का साथी कौन है, ए, एक्स का साथी कौन है तो बी, और अकेला कौन है, सी। इस तरह से हम बोलेंगे। तो जैसे कि हमारे पास एक नीचे एक क्वेश्चन है या एग्जाम्पल है, तो इसमें यदि हम कोएफिशिएंट निकालना चाहते हैं, वेरिएबल कौन हो गया, एक्स दिख रहा है यहाँ पर वेरिएबल, कोएफिशिएंट, तो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है, तो कुछ नहीं दिख रहा है यहाँ कोएफिशिएंट। यदि कुछ भी कोएफिशिएंट नहीं दिखता है तो हम बोलते हैं जिसका कोई नहीं होता उसका कौन होता है, ईश्वर होता है, और वो कौन है, एक है ना, सबका मालिक एक। तो एक जो है ये क्या हो जाएगा, a is equal to one, a की वैल्यू वन आ गई। बी किसका कोएफिशिएंट है, एक्स का, और एक्स का कोएफिशिएंट यहाँ पर नीचे क्या दिख रहा है हमें, three, that's why b is equal to three आ जाएगा। और कांस्टेंट टर्म, अकेला वाला टर्म कौन है, टू, दैट्स वाई सी की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ पर टू ना। तो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा एक्सप्रेशन क्या होता है, इक्वेशन क्या होती है, इक्वेशन में जो Quadratic Equation का स्टैंडर्ड फॉर्म है वो हम कैसे लिखते हैं और वहाँ से ए बी सी की वैल्यू कैसे निकाली जाती है। ये बहुत बेसिक चीजें हैं बट बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे की चीजें सीखेंगे। Thank you.